ओम शांति। कभी भी बाप की निंदा नहीं करानी है, किसी से भी लड़ना झगड़ना नहीं है। जैसे लौकिक में भी समझाया जाता है, कहा जाता है कि कहीं पर भी रहते हो लड़ना झगड़ना नहीं, नहीं तो तुम्हारे साथ हमारी भी इज्जत जुड़ी है, तो सब ये कहेंगे किसके बच्चे हैं। लौकिक में भी ये पाठ शुरू से पढ़ाया जाता है, कहीं पर भी जाओ लड़ाई झगड़ा नहीं करना, लड़ना झगड़ना नहीं, बात करना सलीके से, जो कोई ये कहे इनके माँ बाप ने इन्हें अच्छे संस्कार दिए हैं। ऐसे कोई एक्टिविटी नहीं करना जिससे कोई ये कहे इनके माँ बाप ने इन्हें कैसे संस्कार दिए हैं। ये बात लौकिक में भी सिखाई जाती है और अलौकिक पारलौकिक भी यही बात दोहराते हैं, क्योंकि इस बात के लिए Baba बार बार अटेंशन खिंचवाते हैं कि आपको कैसा होना चाहिए, दुनिया कैसी है, दुनिया क्या सोचती है या दुनिया क्या एक्टिविटी करती है, उससे आपका कोई ताल्लुक नहीं है। आपको भगवान जो पढ़ा रहे हैं, भगवान जो एक्टिविटी सिखा रहे हैं, उससे आपका ताल्लुक है। या तो आप पढ़ ना रहे होते, या तो उसकी संतान ना होते, या वो समझाया ना हुआ होता, फिर तो आप कह सकते हैं अनजाने में हो रहा है। जब जान कर, पहचान कर, सब समझ कर भी वही एक्टिविटी करेंगे जिससे बाप की निंदा होती है, तो ये तो अच्छी बात नहीं है। तो कभी भी बाप की निंदा नहीं करानी है, किसी से भी लड़ना झगड़ना नहीं। तुम कोड़ी से हीरे जैसा बनते हो तो अच्छी रीति धारणा करनी है, क्योंकि कोड़ी जैसे थे, धारणाएं कैसी थी ये सबको पता है, क्या एक्टिविटी थी ये भी सबको पता है। वही पुराने स्वभाव संस्कार जिसके चलते आप दुखी थे, आज भी घूम फिर के वही आ जाते हैं। कारण ये नहीं समझते इन स्वभाव संस्कारों का हमारे जीवन में कोई महत्व नहीं है, क्योंकि ये माया की प्रॉपर्टी है। वापिस वापिस उन्हीं चीजों को लेकर अपना जीवन जीने लगते हैं, तो कोड़ी जैसा ही जीवन होगा। अगर धारणा श्रेष्ठ होगी तो वही हीरे तुल्य जीवन नजर आएगा, आपको भी नजर आएगा, दूसरे को भी नजर आएगा। अगर आज भी आपको अपना जीवन हीरे तुल्य नहीं नजर आता है तो समझ जाना कि रावण की प्रॉपर्टी ज्यादा इस्तेमाल करते हो, इसलिए कोड़ी जैसा लगता है। तो धारणा बहुत जरूरी है। ओके, ओम शांति।